हेलो बच्चों, आज मैं आपको टर्म टू की पार्ट टू वीडियो में आज आपको मैं व्याकरण में हमारी जो व्याकरण संबंध किताब में से पार्ट ग्यारह और पार्ट बारह पढ़ाने वाली हूँ, जिसमें आज आप पढ़ेंगे एक जैसे अर्थ वाले शब्द, यानी कि जिसे हम समानार्थी शब्द कहते हैं। तो बच्चों, समानार्थी शब्द यानी कि paryayvachi शब्द हम ऐसे शब्दों को कहते हैं जिसके एक अर्थ वाले शब्द होते हैं, उसके शब्द के अर्थ एक जैसे होते हैं। जैसे कि उदाहरण देखो, पानी जल, घर को हम गृह भी कहते हैं, बादल को मेघ कहते हैं, बारिश को वर्षा, आँख नयन, नाव को नौका कहते हैं, चांद चंदा, पेड़ वृक्ष, पक्षी पंछी। तो यानी कि बच्चों, एक जैसे अर्थ वाले शब्द जिसके नाम अलग होते हैं लेकिन उसका अर्थ एक जैसा होता है, उसे हम कहते हैं समानार्थी शब्द। इसके बाद बच्चों हमारा पार्ट बारह है उल्टे अर्थ वाले शब्द, जैसे कि आप विलोम शब्द कहते हैं। विलोम शब्द को हम उल्टे शब्द भी कहते हैं और इसे विलोम शब्द भी कहा जाता है। जब दो शब्दों का अर्थ एक दूसरे से उल्टा हो तो उन्हें उल्टे अर्थ वाले या विलोम शब्द कहा जाता है। यानी कि एक दूसरे का विपरीत अर्थ बताने वाले शब्दों को हम कहते हैं विलोम शब्द। उदाहरण के जैसे देखिए, ठंडा, ठंडा का उल्टा क्या होगा? गरम। दिन, रात, हंसना, रोना। इसके अलावा और भी शब्द हैं बच्चों, देखें जैसे अंदर, बाहर, ऊपर, नीचे, आना, जाना, सोना, जागना, मीठा, कड़वा। तो आशा करती हूँ बच्चों आपको आज की वीडियो अच्छी लगी होगी, जिसमें हमने आज paryayvachi और उल्टे अर्थ के पास में पढ़ा। धन्यवाद।